नमस्कार, आप देख रहे हैं The Bihar Top, मैं हूँ आदेशपुरी। 16 दिसंबर यानी कि आज से लेकर 15 जनवरी तक bpsc कार्यालय के 100 मीटर के दायरे में धारा 144 लगा दिया गया है। ये फैसला जो है वो अनुमंडल कार्यालय सदर पटना का जो है उनके द्वारा निर्णय लिया गया है और निर्णय का कारण है कि bpsc में इस दौरान रिजल्ट बनाने की तैयारी होगी, रिजल्ट देना है 15 जनवरी तक और ऐसे में कोई धरना प्रदर्शन या कोई विवाद bpsc के गेट के बाहर न हो, इसको लेकर जिला प्रशासन के द्वारा ये पत्र जारी किया गया है और धारा 144 लगाया गया है। आप पत्र देख सकते हैं जो कि अनुमंडल दंडाधिकारी सदर के द्वारा जारी किया गया है। इसमें कहा गया है कि सचिव बिहार लोक सेवा आयोग पटना के पत्रांक 3403 दिनांक 14 दिसंबर 2023 के आलोक में अध्यापक नियुक्ति प्रतियोगिता परीक्षा यानी कि टीआरई टू के लिए बिहार लोक सेवा आयोग पटना के कार्यालय भवन आ, का कार्यालय का कार्य सुचारू रूप से संचालित करने में असामाजिक तत्व एवं कानून विरोधी व्यक्तियों द्वारा बाधा उत्पन्न होने की प्रबल संभावना को देखते हुए बिहार लोक सेवा आयोग पटना के कार्यालय में दिनांक 16 दिसंबर से लेकर 15 जनवरी 2024 तक कार्यालय का कार्य स्वच्छ, शांतिपूर्ण एवं भयमुक्त वातावरण में संपन्न कराने के उद्देश्य से निर्धारित बिहार लोक सेवा आयोग पटना के कार्यालय भवन से 100 मीटर की परिधि के अंतर्गत आईपीसी की धारा 144 के अंतर्गत निषेधाज्ञा लग, लगाया जाना अति आवश्यक प्रतीत होता है। विदित हो कि जिला पदाधिकारी पटना पत्रांक संख्या उनसठ सौ दो गोपनीय दिनांक 27 अप्रैल 2023 द्वारा पटना शहरी क्षेत्र के विभिन्न मुख्य स्थलों पर धरना, जुलूस, प्रदर्शन सहित अन्य कार्यक्रम के लिए प्रतिबंधित क्षेत्र घोषित किया गया है। धरना प्रदर्शन हेतु गर्दनीबाग धरना स्थल चिन्हित है। उपरोक्त परिस्थिति में आ, मैं श्रीकांत कुंडली खांडलेकर अनुमंडल दंडाधिकारी पटना सदर विधि द्वारा प्रदत्त शक्तियों का प्रयोग करते हुए पटना सदर अनुमंडल क्षेत्रांतर्गत बिहार लोक सेवा आयोग पटना के कार्यालय भवन में विधि व्यवस्था एवं शांति व्यवस्था बनाए रखने हेतु आ, जो दंड प्रक्रिया संहिता की धारा 144 लागू करने एवं निम्नलिखित बातों पर निषेधाज्ञा का आदेश देता हूं। पांच या पांच से अधिक व्यक्तियों का गैरकानूनी जमाव, किसी भी प्रदर्शन या जुलूस, हथियार एवं रोशनी सहित या रहित धरना, घेराव, किसी भी तरह का आग्नेयास्त्र लेकर चलना, गोली बारूद विस्फोटक सामग्री एवं फारसा गड़ासा भाला छुरी या अन्य किसी भी प्रकार के घातक अस्त्र शस्त्र लेकर चलना एवं लाउड स्पीकर बजाना निषेध रहेगा। उपयुक्त निषेध निषेधाज्ञा जो है निम्नांकित पर लागू नहीं होगी। सरकारी पदाधिकारी तथा पुलिस एवं सैन्य बल के कर्मचारी जो परीक्षा केंद्र पर प्रतिनियुक्ति हैं, उन पर लागू नहीं होगा। सरकारी तथा प्रशासन द्वारा निर्गत पासधारियों पर लागू नहीं होगा। बिहार लोक सेवा आयोग पटना के संचालन कार्य में लगे कर्मियों पर लागू नहीं होगा। यह आदेश 16 दिसंबर से लेकर 15 जनवरी तक पूर्णतः प्रभावी रहेगा। यह आदेश मेरे हस्ताक्षर एवं न्यायालय की मुहर से दिनांक 15 दिसंबर 2023 को निर्गत किया जाता है। तो बता दें आपको हम कि अगला एक महीना bpsc के द्वारा टीआरई टू का रिजल्ट देने को कार्य चलेगा आयोग कार्यालय में। तो वही पटना प्रशासन के द्वारा धारा 144 लगा दिया गया है, जहां पर पांच या पांच से अधिक व्यक्तियों का किसी भी तरह का गैरकानूनी जो है वो जमावड़ा नहीं हो सकता है। साथ साथ अन्य भी चीज़ दिया गया है कि किन किन लोगों को प्रतिबंधित किया जाता है, क्या क्या आप नहीं कर सकते हैं। अगर आपको धरना प्रदर्शन करना है तो इसके लिए गर्दनीबाग का जो स्थल है वो चिन्हित है, वहां पर जाके आप कर सकते हैं। तो बता दें आपको हम कि bpsc भवन के 100 मीटर के परिधि में धारा 144 इंप्लीमेंट कर दिया गया है और किसी भी तरह के धरना प्रदर्शन की इजाज़त आयोग के और गेट के सामने नहीं दिया गया है। अगर ऐसा आप करते पाए गए तो आप पर कानूनी कार्रवाई की जाएगी। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया लाइक शेयर करें, हमारे चैनल The Bihar Top को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।